नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी लोगों का मैं ज्योतिषाचार्य मोक्षित अपने इस विशेष कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हम बात करेंगे पौष पूर्णिमा को, और यह पौष पूर्णिमा 17 जनवरी दिन सोमवार 2022 को पड़ रहा है। तो आइए सर्वप्रथम बात करेंगे कि पूर्णिमा तिथि प्रारंभ कब हो रही है और कितने बजे से लेकर के कितने बजे तक पूर्णिमा तिथि रहेगी। तो सर्वप्रथम पूर्णिमा तिथि 17 जनवरी को तीन बजकर सत्ताईस मिनट प्रातःकालीन से ही प्रारंभ हो जाएगी और अगले दिन यानी कि 18 जनवरी तक पाँच बजकर बीस मिनट प्रातःकालीन तक पूर्णिमा तिथि रहेगी। तो इस मध्य में ही आप दान करें, पुण्य करें या अथवा कोई भी शुभ कार्य करें। और ऐसा कहा गया है कि इस दिन हम कोई भी शुभ कार्य करते हैं तो इस दिन किया हुआ कार्य हमें अनंत गुना फल की प्राप्ति देता है। जैसा कि हमें तिथि के नाम से ही हमें समझ में आता है पूर्णिमा, यानी कि हम उस दिन कोई कार्य करते हैं तो हमें हमें उसमें पूर्णता सफलता की प्राप्ति होती है। और सभी तिथियों में से यह पूर्णिमा तिथि अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि है। और इस दिन चंद्रमा हमें पूर्ण आकार में आकर के दर्शन देते हैं और चंद्रमा उस दिन 16 कलाओं से परिपूर्ण रहते हैं। तो ऐसे में पूर्णिमा तिथि की हमारे सनातन धर्म में, हमारे JYOTISH Shastra में एक बहुत ही बड़ा विशेष महत्व बताया गया है। और इसी दिन से यानी कि पौष पूर्णिमा के अगले दिन से ही प्रयागराज में माघ मेले का भी प्रारंभ हो जाता है। और इस माघ मेले में बहुत बड़े-बड़े संत दिव्य महापुरुष आकर के अपनी साधना करते हैं, यज्ञ करते हैं, अनुष्ठान करते हैं। और वह अपने आप में यानी कि यह जो पूरा एक महीना होता है, माघ का महीना, यह संतों के लिए तपस्या करने के लिए होता है। उस समय उस टाइम में आकर के संत प्रयागराज में, क्योंकि वह तीर्थों की नगरी है, तीर्थराज प्रयाग कहा गया है उसे। और वहाँ पे आके माँ संगम, संगम में स्नान करते हैं, दान करते हैं, तप करते हैं, पुण्य करते हैं इत्यादि जितने भी शुभ कार्य होते हैं, तो माघ मास में किए हुए कार्य भी हमें अनंत गुना फल की प्राप्ति देता है। इसीलिए आज के दिन से ही यानी कि पूर्णिमा के अगले दिन से ही प्रयागराज में माघ मेले का आयोजन प्रारंभ हो जाता है और जिसे सभी संत बहुत ही हर्ष और उल्लास के साथ में इस पूरे एक महीने को पर्व की तरह मनाते हैं। और इस दिन किया हुआ कार्य, किया हुआ अनुष्ठान हमें बहुत ही ज़्यादा लाभ की प्राप्ति देता है। और सभी तिथियों में से चंद्रमा को जो सबसे प्रिय तिथि है वह पूर्णिमा ही है। तो इस दिन भगवान चंद्र देवता की आराधना करना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। अगर आपको अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा अशांति रहती है, आपका मन शांत नहीं रहता है, तो आपको आज के दिन भगवान चंद्र देवता की विशेष रूप से आराधना करनी चाहिए। तो आइए सर्वप्रथम अब बात करेंगे कि पौष पूर्णिमा का महत्व क्या है। जैसा कि हमारे सनातन धर्म में बताया गया है कि पौष पूर्णिमा का, यानी कि पौष पूर्णिमा ही नहीं अपितु जितने भी पूर्णिमा होती है इस दिन, इस दिन का एक बहुत ही बड़ा महत्व होता है। और वैसे में भी अगर पौष पूर्णिमा पड़ती है तो पौष पूर्णिमा विशेष रूप से भगवान सूर्य और भगवान चंद्र देवता की आराधना के लिए होता है। और इसी पूर्णिमा में यानी कि पौष माह में ही भगवान सूर्य देवता मकर राशि में भी प्रवेश करते हैं और दक्षिणायन से होकर के उत्तरायण में आते हैं, जिसे हम सभी लोग मकर संक्रांति के रूप में मनाते हैं। इससे पूर्व आपने यह महापर्व मनाया और ऐसे में हम अपने जीवन में सुख शांति समृद्धि के लिए, निरोगी काया के लिए भगवान सूर्य देव की आराधना करना हम सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी लाभकारी होता है। और इस दिन आप सर्वप्रथम भगवान सूर्य नारायण को अर्घ प्रदान करें। अर्घ प्रदान करने की एक बहुत ही बड़ी अर्घ प्रदान करने की इस दिन एक बहुत ही बड़ी परंपरा बताई गई है। और उस दिन अर्घ प्रदान करने से हमारे जीवन में साक्षात भगवान सूर्य नारायण की अनंत कृपा की प्राप्ति होती है। और भगवान चंद्र देवता और भगवान सूर्य नारायण की कृपा से हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है और जीवन में आने वाली सभी प्रकार की बाधाएं भी दूर होती है। तो आइए ऐसे में बात करते हैं कि आपको आज के दिन ऐसा क्या करना है जिससे कि भगवान आपके जीवन में भगवान सूर्य देवता की और भगवान चंद्र नारायण देवता की अनंत कृपा की प्राप्ति हो। आप जब भी स्नान करने जाएं तो सर्वप्रथम आप संकल्प करें। आप इसमें ही नहीं, कभी भी आप किसी नदी या गंगा जी में जब भी आप स्नान करने जाएं तो स्नान करने से पूर्व आपको माँ गंगा से सर्वप्रथम उनसे क्षमा प्रार्थना और उनसे आज्ञा लेनी होती है, जिसे हम संकल्प कहते हैं। आप संकल्प करें सर्वप्रथम और उसके तत्पश्चात आप जा कर के माँ गंगा जी में या संगम में आप जहाँ कहीं भी हो, अगर आप इस कोरोना काल के चलते अगर आप कहीं नहीं जा पाए हो तो आप अपने घर में ही जब आप स्नान करने जाएं तो आप अपने स्नान की बाल्टी में दो बूंद गंगा जल को डाल करके आप स्नान कर सकते हैं। और जो लोग तीर्थ स्थान में जाकर के स्नान कर रहे हैं तो वह संकल्प करके उसके तत्पश्चात ही आप स्नान करें। और स्नान करते वक्त भगवान सूर्य के मंत्र अगर आपको आते हैं तो आप उसका, उस मंत्र का उच्चारण करते हुए आप स्नान करते हैं तो इससे भी आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ की प्राप्ति होगी। अगर आपको भगवान सूर्य का और कोई मंत्र नहीं आता है तो मैं आपको एक बहुत ही उत्तम और बहुत ही लाभप्रद एक बीज मंत्र बताता हूँ भगवान सूर्य देवता का। आपको ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का ग्यारह ग्यारह बार उच्चारण करते हुए आपको स्नान करना है और ऐसा करने से आपके जीवन के समस्त समस्त विघ्न व्याधियाँ दूर होंगी। और दूसरा।
आपको इस दिन क्या करना है, किसी ज़रूरतमंद लोगों को आप दान करें, पुण्य करें, ब्राह्मण देवता को वस्त्र दान करें, अन्न दान करें, तिल दान करें इत्यादि। इन सभी प्रकार के दानों का उस दिन एक बहुत ही बड़ा महत्व बताया गया है। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि इस उपाय को आप अवश्यमेव करें और पौष पूर्णिमा के दिन कुछ हो ना हो उस दिन आप गंगा स्नान, दान पुण्य अवश्यमेव करें। आप जहाँ कहीं भी हो, अगर आपके पास में आसपास में गंगा जी नहीं है तो आप अपने वहीं से मन से माँ गंगा को प्रणाम करके और अपने जीवन के समस्त विघ्न व्याधियों को दूर करें। नमस्कार।